हाँ प्रशंद बस पांच मिल में पहुच रहा हूँ क्या यार अब तुझे घर पर नहीं रहना था तो मुझे क्यों घर पर बुला है संडे को मैं भी अपने घर में आराम कर लेता भाई ओ नो यार दिस इस नॉट फेट अरे मेरे भी कई अर्जन काम होते हैं संडे एक ही छुट्टी मिलती है मुझे विष्टी पार भी तुने यही किया था अब वो छोड़ अब बता तू वापस कब तक पहुचेगा दो घंटे दो घंटे मैं क्यो कॉफी शॉप में तरह वेट कुरू हूँ भाई प्लान तू ने चेंज किया यार मैं कई वेट नहीं कर रहा हूं मैं तेरे घर पे जा रहा हूं लच के लिए सुझीता भवी है ना गर में अबै साले तेरी वाइब के साथ फ्लेट करने का मेरा कोई इरादा नहीं है हाँ तो मुझे की वाइब करने के लिए बोल रहा था है मैं घर पॉच रहा हूं तू भी आजा साला मुझ पे शक करता है हाहा नमस्तर सुनिता बापि ओ राकेश कैसी हैं मैं ठीक हूं तुम कैसे हो मैं ठीक बाबी आपके पती देव भी अजीव है मुझे यहां घर पे बुलाया और खुद कहीं बाहर चला गया तुम दो उन्हें जानते हो राकेश वो बस ऐसे ही है उनके सारे प्लान अचानक सही बनते है लेकिन सुबह उन्हें किसी से फोन पे बात करते सुना था कुछ और जन काम आया पानी मुझे भी ऐसा ही कुछ बता रहा था कि टाउन में कुछ काम है कमाले भाबी उसने आपको बताये नहीं कि मैं आ रहा हूँ नहीं यह बताये था कि तुम्हारे लेकिन वो नहीं रहेंगे यह नहीं बताये था प्रशंद का काम कैसा चल रहा है सुना है जॉब शूटने के बाद कुछ कम्प्यूटर हार्डवेर का नया बिजनस शुरू किया है हाँ किया तो है पर कुछ खास नहीं चल रहा साधार महीने हो गए कोई नया कॉंट्राट नहीं मिला कितनी बार का है कि कोई दूसरा जॉब देख लो लेकिन नहीं मेरी सुनते ही गाएं वो आप चिंता मत कीजे भाबी मैं प्रशान से बात करता हूँ उसे समझाता हूँ कि कुछ और देख ले खेर वो सब छोड़ो तुम बताओ तुम शादी कब कर रहे हो अब तो तुम्हारी काफी उमर भी होगी है अरे भाबी आप जैसी सुन्दर और सुशील करन्या मिल जाए तो अभी शादी कर लू वह आपकी नजर में सुन्दर और सुशील क्या हो भाबी यह सब कहने की बात है राकेश शादी के बात सब खत्म हो जाता है आप ऐसा क्यों कह रहे है भाबी प्रशांद आपका ध्यान तो रखता है ना मुझे पुरा ही है कि ने वह आपसे बहुत प्यार करता है दिल का बुरा नहीं है वो छोड़ो यह सब उन्हें आने में टाइम लगेगा तुम चल के लांच करो बुरा नमाने तो एक बात पूछू आपसे क्या आप दोनों की शादी को इतने साल हो गए लेकिन कोई गुड न्यूज आप दोनों बच्चे के बारे में प्रशांद से तो कही बार सवाल गया मैंने तो प्रशांद ने कोई जवाब नहीं दिया कैसे जवाब देते है बच्चे एक बहुत-बडी जिम्मेदारी होते है और प्रशांद जिम्मेदारी लेना ही कहा चाते प्रशान आपको पसंतो करता है ना बापी नहीं मेरा मतलब है जब ही हम सारे दोस्त मिलते हैं तो प्रशान तो आपकी बड़ी तारीफ है करता है हम सब को लगता है कि वह आपका दीवाना है इंपैक सारे दोस्त उससे जलते हैं और यही कहते रहते हैं कि वाइफ हो तो आप जैसे अंहा है प्रशान में उसे बहुत प्राशान मैं उसे बहुत प्यार करते हैं मेरे लिए अपनी जानभी दे सकते हैं तो प्राशा प्राप्ल्लम करे ऐ है प्राप्लम यह है कि हो जातेतर अपने यह है Universal System मेरे साथ होने के बाद भी वो मेरे साथ नहीं होते है मुझे हमेशा ही इस बात का एहसास दिलाते है कि वो मेरे ही साथ है लेकिन मैं जानती हूँ कि हमेशा वो कुछ सोचते रहते है उनकी दिमाग में कुछ और ही चलता रहते है कुछ बहुत ही अजीब सा अब मैं तुम्हें कैसे समझाओंग। पहले-पहले मुझे लगता था कि प्रशान्त ऐसे नहीं है। ऐसा नहीं कर सकते। पर दीरे-दीरे वो रोज होने लगा। घर में खाली बैटे-बैटे उनके दिमाग में गंदी-गंदी बाते आने लगी। और वो चाहते थे कि मैं उनकी बेहुदा बातों पे अमल करूँ। शुपात में मैंने काफी मना किया। पर हर बार वो मुझे समझा लेटे थे। और फेर मेरी चुपपी हमारी रोज की आदत बन कही। भावी मैं आपका मतलब नहीं समझा रहा है। अब कहना क्या चाहती है। वो वो क्या करवाता है अपसे। तुम नहीं समझ परोगे त्याने दो। एक मेंट, किशी दूसरी औरत का मामला है। नहीं ऐसा कुछ नहीं है। तो प्रॉब्लम क्या है। आप दोनों की सेक्स लाइफ। राकेश, इंसान को रोज रोज एकी चीज पसंद नहीं आती है। और अगर मामला औरत का हो, तो फिर एक पत्नी के लिए एक सबसे पुरी बात क्या हो सकती है। कि उसका पती उसे चुए तक नहीं। शादी के कुछ सालों के बात तक हमारे बीच सब कुछ बिलकुल सही था। दिन हो या रात हो प्रशान कभी भी मेरा साथ नहीं चोड़ते थे। एक पल के लिए मुझसे अलगनी होते थे। और अब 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 वो मुझसे बोर हो गया। कहते हैं कि वो मुझे प्यार तो करते हैं। लेकिन मेरे साथ है। मेरे साथ सेक्स। वो कहते हैं कि अगर मैं किसी और की बीवी होती। तो मैं उन्हें जाद अच्छी लगती। कैसी गैरमर की तरह वो मेरे साथ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेर तो कर सकते हैं। और अपनी खुद की बीवी के रूप में पुझे चूर तक नहीं सकते हैं। मुझे याद तक नहीं कि प्रशांत नहीं मुझे अपनी बीवी समझ के आखरी बार कप छुआ तो अब तो मुझे शक होता है कि शादी के बाद वो जब मुझे चूते भी ते तो अपनी बीवी समझ के चूते थे या फिर किसी और की कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु अजड़े हूा हुआ हुआ है यह सब कब तक चलता रहेगा प्रशांद क्या सब फर गॉड सेख सुनीता फिर वो सब लेकर शुरू मत हो जाओ यार हम पहले भी कई बार इन सब बातों पर बात कर चुके हैं उनकी दिमाग में कुछ और ही चलता रहते है कुछ बहुत ही अजीम सा मैं तंग आगे हूं तुमारी इन सा भरकतों से अब तुझे घर पर नहीं रहना था तो मुझे क्यों घर पर बुलाया राकेश तो कॉफी शॉप में बैट कर मेरा वेट कर मैं दो घंटे में आता हूँ मुझे लगते है एक दिन पर पाकल हुजाओंगी प्लान तुने चेंज किया यार मैं कई बेटनी कर रहा हूँ मैं तेरे घर पर जा रहा हूँ लच के लिए सुनीता भावी है ना घर में हाँ सुनीता घर पर है मैं उसे फोन करके बता देता हूँ कि तू लंच पर आ रहे बावी आपके पती देव भी अजीब है मुझे या घर पर बुलाया और खुद कहीं बार चला गया अरे बावी आप जैसी सुन्दर और सुशील कन्या मिल जाए तो अभी शादी कर लू कभी तुम राकेश बनकर आते हो कभी सुनील बनकर आते हो कभी ये बनके आते हो कभी वो बनके आते हो नमस्ते सुनीता भापी तुमे शरामारी जाहिए प्रशाद कि रोज तुम अपनी बीवी को अलग-अलग किरदार बनके भोगते हो किसी गहर मर्की तरह वो मेरे साथ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेर तो कर सकते है अपनी खुद की बीवी के दुपे मुझे चूट आत नहीं सकते है भापी मैं मैं आपका मतलब नहीं संजा तुम नहीं समझ करोगे रहने तो प्लीज सुनीता स्टॉप इट हम कब तक बही बाते करते रहेंगे रशान तुम खुद भी भूल चुके होगे कि तुम असल में हो कौन सुनीता प्लीज अब इस सब की आदट डाल लो कै इतना काफी नहीं कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ रशान आपका ध्यान पो रखता है ना उसे पुरा ही अकिन है वो आपसे बहुत प्यार करता है दिल का बुरा नहीं है वो और फिर मेरी चुपी हमारी रोज की आदट बन गई झाल आपका धुमसे प्यार करता है झाल बन बन गई धाल झाल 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 झाल